Hello friends, welcome to Studykar. मेरा नाम है प्रभाकर और आज डिस्कस करने वाले हैं 18 अगस्त 2021 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो ध्यान से सुनिएगा इस लेक्चर को, बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स है दोस्तों। तो इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे गति शक्ति योजना क्या है, बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना क्या है। इसके अलावा डिस्कस करेंगे संगोली रामाय्या जयंती कहाँ मनाई गई। दोस्तों लास्ट में डिस्कस करेंगे तालिबान ने किस प्रकार से अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया है। तो ये होंगे आज के टॉपिक। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, ध्यान से सुनना है। लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का मोटिवेशन डिस्कस कर लेते हैं। आज का मोटिवेशन है, यूं जमीन पर बैठकर क्यों आसमान देखता है, पंखों को खोल, जमाना सिर्फ उड़ान देखता है। दोस्तों, जो अगर हमें आसमान की गहराई को मापना है तो उसके लिए हमें आसमान में उड़ना जरूरी होगा। हम सिर्फ जमीन पर बैठ करके उसकी गहराई को नहीं माप सकते हैं। तो दोस्तों जरूर अगर आपको सफलता प्राप्त करनी है तो उसके लिए आपको कुछ ना कुछ करना होगा, तभी आपको सक्सेस मिलेगी। तो आज का टारगेट है इस लेक्चर का 200 लाइक का, तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। आप हमें Khabri app पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे, जिसका फायदा आपके एग्जाम में जरूर मिलेगा। पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 15 अगस्त 2021 को कितने लाख करोड़ रुपए की प्रधानमंत्री गति शक्ति पहल की घोषणा की है? तो ये गति शक्ति पहल कितने लाख करोड़ रुपए की है? तो आंसर होगा इसका 100 लाख करोड़ रुपए की। हाल ही में 15 अगस्त को भारत ने अपना 75वां स्वतंत्रता दिवस मनाया है और इस 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लाल किले से 8वीं बार झंडा फहराया और 90 मिनट भाषण दिया। इस भाषण में उन्होंने कुछ महत्वपूर्ण घोषणाएं की हैं, तो उनमें से सबसे महत्वपूर्ण जो घोषणा थी वो थी गति शक्ति पहल, यानी प्रधानमंत्री गति शक्ति पहल की उन्होंने घोषणा की है जो कि 100 लाख करोड़ रुपए की है। अब इस गति शक्ति पहल का मतलब क्या होगा कि इसमें युवाओं के लिए रोजगार के अवसर प्रदान किए जाएंगे, जो यूथ है उसके लिए रोजगार प्राप्त होगा। दोस्तों इस योजना से जो फंडामेंटल स्ट्रक्चर है उसका भी डेवलपमेंट किया जाएगा। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने संबोधन में यह भी कहा है कि जो गति शक्ति पहल है, इसका जो मास्टर प्लान है, इसकी घोषणा भी जल्द कर दी जाएगी कि आगे आने वाले समय में किस प्रकार से इसको इसका इंप्लीमेंट किया जाएगा। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण नारा दिया है, तो उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। नारा क्या है? सबका साथ सबका विकास। ये तो पहले ही वाला नारा था, लेकिन इसमें कुछ और ऐड किया गया है। अब क्या ऐड किया गया है? सबका विश्वास और सबका प्रयास। तो इस प्रकार से एक नया स्लोगन बना है, सबका साथ सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। दोस्तों इसके अलावा कुछ और महत्वपूर्ण घोषणा है, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नेशनल हाइड्रोजन मिशन की भी घोषणा की है और इसके अलावा उन्होंने कहा है कि जो राशन की दुकानें हैं और जो मिड डे मील योजना है उसके तहत पोषण युक्त चावल दिया जाएगा, जिससे कुपोषण से निपटा जा सके। इसके अलावा कहा है उन्होंने कि अस्पतालों के आसपास ऑक्सीजन प्लांट भी लगाए जाएंगे, यानी लगभग हजारों अस्पतालों के आसपास ऑक्सीजन प्लांट होंगे उन अस्पतालों के पास।
अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं दोस्तों, हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा तपस ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो ये तपस ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया गया है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मिनिस्टर कौन है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। तो इनके द्वारा ही तपस ऑनलाइन पोर्टल को लॉन्च किया गया है। इसका काम क्या होगा? इसका काम होगा उत्पादकता और सेवाओं को बढ़ाने के लिए प्रशिक्षण देना। दोस्तों ये तपस ऑनलाइन पोर्टल है, इसको डेवलप किया है national institute of social defence ने, यानी सामाजिक राष्ट्रीय सुरक्षा संस्थान ने इसको डेवलप किया है। इसका मुख्य उद्देश्य है प्रतिभागियों के क्षमता निर्माण के लिए एक ऑनलाइन कोर्स उपलब्ध कराना और कौशल का प्रशिक्षण प्रदान करना। दोस्तों इस ऑनलाइन कोर्स में किसकी आ, किस प्रकार का कोर्स होगा इसको हम ध्यान से समझते हैं। इस कोर्स में बताया जाएगा, जो भी इस कोर्स को पढ़ना चाहेंगे उनको बताया जाएगा कि जो नशीली दवाएँ हैं और जो दुर्व्यवहार है उसकी रोकथाम किस प्रकार से की जाए, यानी नशीली दवाओं के द्वारा जो दुर्व्यवहार हो रहा है उसकी रोकथाम किस प्रकार से की जाए, बुजुर्गों की देखभाल किस प्रकार से की जाए। इस प्रकार से बहुत सारे टॉपिक होंगे जिन पर ऑनलाइन कोर्स उपलब्ध होगा। अब हम बात करते हैं राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा संस्थान की, यानी national institute of social defence की। तो इसकी स्थापना हुई थी 1961 में गृह मंत्रालय के अंतर्गत, लेकिन 15 जुलाई 2002 को यह एक स्वायत्त निकाय बन गया। दोस्तों सामाजिक सुरक्षा के क्षेत्र में नोडल प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान है कौन? सामाजिक सुरक्षा संस्थान, यानी सामाजिक सुरक्षा संस्थान का काम प्रशिक्षण देना होता है और अनुसंधान का काम करना होता है सामाजिक सुरक्षा के क्षेत्र में। दोस्तों सामाजिक सुरक्षा के अंतर्गत कौन-कौन सी योजनाएँ आती हैं, यानी किस-किस टॉपिक पर योजनाएँ बनाई जाती हैं सामाजिक सुरक्षा की, तो ध्यान से सुनिएगा। सामाजिक बीमा, कोई भी अगर जो सामाजिक बीमा है, परिवार से रिलेटेड जो बीमा है, वो इसी मंत्रालय के अंतर्गत का आती है और इसी से इसकी योजनाएँ बनती हैं। बोनस से रिलेटेड कोई काम हो, भविष्य निधि से रिलेटेड कोई वर्क हो, या पारिवारिक भत्ते से रिलेटेड कोई वर्क हो, सामाजिक सहायता, जन स्वास्थ्य सेवाओं के द्वारा जो योजनाएँ होती हैं वो सामाजिक सुरक्षा संस्थान के द्वारा ही बनाई जाती हैं। अब बात करते हैं केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन है, तो डॉक्टर वीरेंद्र कुमार वर्तमान में केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने मुख्य, हाल ही में किस राज्य के चीफ मिनिस्टर ने राज्य में चार नए जिले बनाने की घोषणा की है? तो दोस्तों ये घोषणा की गई है छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर के द्वारा। हाल ही में पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल ने अपने स्टेट में चार नए डिस्ट्रिक्ट खोलने और अठारह नई तहसील बनाने की घोषणा की है। यानी छत्तीसगढ़ में अब नए चार जिले और बनाए जाएँगे, इसके अलावा अठारह नई तहसीलें भी बनाई जाएँगी। तो अब वो चार जिले कौन-कौन से हैं? पहला है मोहला मानपुर, दूसरा है सक्ती, तीसरा जिला है सारंगढ़ बिलाईगढ़ और चौथा जिला है मनेन्द्रगढ़। तो इस प्रकार से दोस्तों चार जिले बनाए जाएँगे। तो इनको आप एक बार और ध्यान से सुन लीजिएगा कौन-कौन से नए जिले बनेंगे। मोहला मानपुर, सक्ती, सारंगढ़ बिलाईगढ़ और मनेन्द्रगढ़।
अभी वर्तमान में छत्तीसगढ़ में 28 जिले हैं, लेकिन अगर ये चार जिले और बन जाते हैं तो इस प्रकार से छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या 32 हो जाएगी। राज्य सरकार के द्वारा प्रत्येक जिला मुख्यालय और नगर निगम में एक महिला विशेष पार्क भी विकसित किया जाएगा, जिसे मिनी माता उद्यान के नाम से जाना जाएगा। दोस्तों, अब हम छत्तीसगढ़ से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी डिस्कस कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का निर्माण मध्य प्रदेश से अलग होकर हुआ था और ये निर्माण हुआ था 1 नवंबर सन 2000 को, यानी मध्य प्रदेश का विभाजन 1 नवंबर सन 2000 को हुआ था। और मध्य प्रदेश से जब छत्तीसगढ़ अलग हुआ था तो ये छत्तीसगढ़ देश का 26वां राज्य था। इसकी कैपिटल है वर्तमान में रायपुर। चीफ मिनिस्टर हैं भूपेश बघेल और गवर्नर हैं अनसुईया उइके। विधानसभा सीटें 90 हैं, लोकसभा सीटें 11 हैं और राज्यसभा सीटें 5 हैं। छत्तीसगढ़ की सीमा सात राज्यों से लगती है। वो सात राज्य कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, झारखंड, ओडिशा, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। दोस्तों, हाल ही में छत्तीसगढ़ के द्वारा एक महत्वपूर्ण घोषणा की गई है। तो वो क्या घोषणा की गई है कि छत्तीसगढ़ शहरी क्षेत्र में सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला पहला स्टेट बन गया है। यानी सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला पहला स्टेट कौन है? छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। किस राज्य सरकार ने हाल ही में घोषणा की है कि उनकी सरकार बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना के तहत स्मार्ट स्वास्थ्य कार्ड प्रदान करेगी? तो ये घोषणा की है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। दोस्तों, उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक। तो उन्होंने घोषणा की है कि उनकी सरकार बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना के तहत स्मार्ट स्वास्थ्य कार्ड प्रदान करेगी। और ये स्वास्थ्य कार्ड दोस्तों लगभग छियानवे लाख परिवारों को उपलब्ध कराए जाएँगे, जिसमें से लगभग 3.5 करोड़ लोग इससे लाभान्वित होंगे। यानी 3.5 करोड़ लोगों को स्मार्ट हेल्थ कार्ड मुहैया कराए जाएँगे। राष्ट्रीय और राज्य खाद्य सुरक्षा योजनाओं, अन्नपूर्णा और अंत्योदय पहल के लाभार्थियों को ये कार्ड प्रदान किए जाएँगे। यानी जिन लोगों को अन्नपूर्णा, अंत्योदय पहल के तहत लाभ दिया जा रहा है, उन्हें ये स्मार्ट हेल्थ कार्ड दिए जाएँगे। इसके तहत महिलाएँ सालाना यानी एक साल में 10 लाख रुपए तक का इलाज का लाभ उठा सकती हैं और परिवार के अन्य सदस्यों को एक साल में 5 लाख रुपए तक का स्वास्थ्य लाभ मिल सकेगा। दोस्तों, यहाँ पर बात आई है उड़ीसा की, तो उड़ीसा के बारे में भी हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। उड़ीसा का जो स्टेटहुड है वो मनाया जाता है 1 अप्रैल 1936 को, जिसे हम उत्कल दिवस के नाम से जानते हैं। यानी 1 अप्रैल को उत्कल दिवस मनाया जाता है। कैपिटल तो हम सभी लोग जानते हैं उड़ीसा की भुवनेश्वर है और यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो है 30। गवर्नर कौन है? गणेशी लाल हैं। चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक और इनकी पार्टी का नाम क्या है नवीन पटनायक की? बीजू जनता दल। दोस्तों, यहाँ पर अगर हम विधानसभा सीटों की बात करें तो एक विधानसभा सीटें हैं, लोकसभा सीटें 21 हैं और राज्यसभा सीटें 10 हैं।
दोस्तों, उड़ीसा में हाल ही में एक बहुत ही महत्वपूर्ण घोषणा की गई है कि जो आपदा प्रबंधन है, आपदा प्रबंधन को कॉलेज स्तर पर भी पढ़ाया जाएगा, उसे एक अनिवार्य विषय के रूप में लागू किया गया है। तो दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है कि वह कौन सा पहला स्टेट है जिसने आपदा प्रबंधन को मुख्य विषय के रूप में घोषित किया है, यानी पाठ्यक्रम में आपदा प्रबंधन को लागू किया है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा 18वीं सदी के स्वतंत्रता सेनानी क्रांतिवीर संगोली रायन्ना की जयंती का आयोजन किया है? तो संगोली रायन्ना की जयंती का आयोजन किस स्टेट ने किया है? तो उसका नाम है कर्नाटक। दोस्तों, हाल ही में कर्नाटक गवर्नमेंट के द्वारा 18वीं सदी के स्वतंत्रता सेनानी कौन है? संगोली रायन्ना, तो उनकी जयंती मनाई है। इसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा कहा गया है कि 26 जनवरी को संगोली रायन्ना शहादत दिवस भी मनाया जाएगा। दोस्तों, संगोली रायन्ना कौन थे? तो यह एक स्वतंत्रता सेनानी थे और इनका जो समय था वो था सत्रह से लेकर 1831 तक। तो उन्होंने रानी चेन्नम्मा के द्वारा कित्तूर साम्राज्य के सेना प्रमुख के रूप में काम किया है। दोस्तों, रानी चेमन चेन्नम्मा का शासन था कित्तूर साम्राज्य में और उसके सेना प्रमुख कौन थे? संगोली रायन्ना। तो वहां पर उन्होंने ये बहुत ही महत्वपूर्ण वर्क किया था और इन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ाई लड़ी थी। दोस्तों, कर्नाटक की बात कर लेते हैं तो कर्नाटक का फॉर्मेशन हुआ था 1 नवंबर 1956 को। कैपिटल हम सभी लोग जानते हैं बेंगलुरु है और यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। आपको याद रखना है चीफ मिनिस्टर यहाँ के अभी चेंज हुए हैं। बी एस येदियुरप्पा के कौन के बाद कौन बने हैं चीफ मिनिस्टर? बसवराज बोम्मई। और दोस्तों, गवर्नर कौन है? थावरचंद गहलोत। थावरचंद गहलोत भी अभी वर्तमान में ही इनकी नियुक्ति की गई है राज्यपाल के रूप में। यहाँ पर जो असेंबली है उसकी सीटें 224 हैं और काउंसिल यानी जो विधान परिषद है उसकी 75 सीटें हैं। राज्यसभा सीटें 12 हैं और लोकसभा सीटें यहाँ पर 28 हैं। अगला क्वेश्चन है, कट्टरपंथी संगठन तालिबान ने किस देश पर पूर्ण रूप से कब्जा कर लिया है? तो दोस्तों, वो देश है अफगानिस्तान। हाल ही में तालिबान ने अफगानिस्तान की राजधानी काबुल पर पूरी तरह से सत्ता स्थापित कर ली है और लगभग पूरे अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा हो चुका है। वहां के जो राष्ट्रपति थे वो भी देश छोड़कर भाग चुके हैं और अफगानिस्तान की जो सेना थी उसने भी तालिबान से समझौता कर लिया है। तो इस प्रकार से कहा जा सकता है कि जो तालिबान संगठन है उसका पूरे अफगानिस्तान पर कब्जा हो चुका है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं तालिबान कौन है। तो साल 1980 की बात है जब अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन की सेना आ जाती है। उसके बाद से जो सोवियत यूनियन है और मुजाहिदीन समूह है, इसके बीच और अफगानिस्तान की सरकार के बीच एक युद्ध चलता है और जो मुजाहिदीन थे इनको मदद मिलती है अमेरिका और पाकिस्तान की। तो दोस्तों ये जो मुजाहिदीन थे यही लड़ाई लड़ते हैं किसके खिलाफ? सोवियत यूनियन के खिलाफ और अफगान सरकार के खिलाफ। और इनको मदद कौन पहुंचाता है? अमेरिका और पाकिस्तान। अब उन्नीस सौ नवासी में सोवियत यूनियन की सेना वापस चली जाती है अपने देश। इसके बाद जो लड़ाके थे, जो मुजाहिदीन थे, वो आपस में लड़ने लगते हैं कब कि अब यहाँ की सत्ता किसको मिलनी चाहिए। तो दोस्तों इस प्रकार से ये जो लड़ाके थे ये आपस में ही लड़ने लगते हैं। तो उनमें से एक लड़ाका था मुल्ला मोहम्मद उमर। तो उसने क्या किया कि कुछ पश्तून युवाओं को, पश्तून का मतलब होता है दोस्तों पठान, तो पठान युवाओं को इसने संगठित किया और एक आंदोलन शुरू किया जिसे तालिबान आंदोलन कहा। तालिबान कौन होते हैं दोस्तों? जो मदरसों में पढ़ने वाले बच्चे होते हैं उन्हें तालिबान कहा जाता है। तो इस प्रकार से उन्होंने कुछ युवाओं का संगठन तैयार किया और एक नया आंदोलन शुरू किया। किसने? मुल्ला मोहम्मद उमर ने। तो इस प्रकार से तालिबान की, तालिबान एक प्रकार का संगठन बन जाता है और उसके द्वारा एक आंदोलन भी शुरू किया जाता है। अब तालिबान इतना शक्तिशाली हो जाता है कि साल उन्नीस सौ छियानवे से लेकर साल 2000 तक तालिबान अफगानिस्तान की सत्ता पर काबिज रहता है। यानी इसने साल उन्नीस सौ छियानवे से लेकर साल 2001 तक अफगानिस्तान पर राज किया है दोस्तों। लेकिन साल 2001 में, यानी सितंबर 2001 में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और अन्य जगहों पर अलकायदा आतंकवादियों के द्वारा हमला किया जाता है। अब ये अलकायदा जो एक प्रकार का आतंकवादी संगठन है, इसने शरण ले रखी थी कहां पर? अफगानिस्तान में। तो अमेरिका ने अलकायदा आतंकवादियों को मारने के लिए अफगानिस्तान पर आक्रमण कर दिया और दोस्तों अफगानिस्तान में अलकायदा आतंकवादियों को सफाया किया। इसके अलावा जो तालिबान अफगानिस्तान की सत्ता पर बैठा हुआ था उसको भी सत्ता से हटा दिया। इस प्रकार से वहां पर एक नई गवर्नमेंट बनी दोस्तों। फिर उसके बाद जो अमेरिका की सेना थी उसने वहीं पर डेरा डाल दिया। कहां पर दोस्तों? अफगानिस्तान में। फिर इसके बाद साल 2021 में वही सेना जो अमेरिका की सेना थी वो वापस बुला ली अमेरिका ने अपने देश। फिर से क्या हुआ कि जो तालिबान था ये फिर से सक्रिय हुआ और इसने फिर से अफगानिस्तान की सत्ता को अपने हाथों में ले लिया है। तो इस प्रकार से अमेरिका ने जब 20 सालों के बाद अपनी सेना को वापस बुलाया तो तालिबान फिर से आया और सत्ता पर काबिज हो गया। तो दोस्तों ये थी कुछ कहानी तालिबान और अफगानिस्तान की। तो आपको आशा करते हैं कि ये समझ में आ गई होगी। चलिए फ्रेंड्स, अब हम GK Dose की बात कर लेते हैं, यानी जीके के कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? तो दोस्तों प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है निर्वात में। किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो बैंगनी रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाहनों की हेडलाइट में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है।
आकाश में तारे टिमटिमाते क्यों दिखाई देते हैं? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते दिखाई देते हैं। तो आज के जो क्वेश्चन है ये साइंस से रिलेटेड है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक रंग किसे कहा जाता है? तो प्राथमिक रंग है लाल, हरा और नीला। वायुयानों के टायरों में कौन सी गैस भरी होती है? तो हीलियम गैस भरी होती है, हल्की गैस होती है, इसलिए वायुयान के टायरों में इसको भरा जाता है। टांका धातु या सोल्डर किस धातु का मिश्रण होता है? तो टिन और सी, सीसा का मिश्रण होता है। जो सोल्डर होता है वो टिन और सीसा का मिश्रण होता है। ग्लूकोमा रोग शरीर के किस अंग से संबंधित है? तो शरीर के आंख से संबंधित है। विश्व की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है? तो वैलेंटाइना तेरेस्कोवा जो है वो पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं। Origin of species by natural selection नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो चार्ल्स डार्विन है। तो दोस्तों ये थे कुछ जीके के क्वेश्चन जिनका हमने रिवीजन किया है। चलिए अब हम उन प्रश्नों की बात करते हैं जिनके जवाब कमेंट बॉक्स में देने हैं। तो पहला क्वेश्चन है, अलकायदा द्वारा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर कब हमला किया गया था? दूसरा क्वेश्चन है, कर्नाटक के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तीसरा क्वेश्चन है, उड़ीसा के गवर्नर कौन है? और अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन है? अब हम बात करेंगे दोस्तों इस लेक्चर को खत्म करने से पहले कि आप राजा गुप्ता को अनअकैडमी पर फॉलो कर लें, जहां आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट स्पेशल क्लासेस मिलेंगी। और अगर आप कोई भी कोर्स खरीदना चाहते हैं उनके माध्यम से तो आप उसके लिए रेफरल कोड यूज करिएगा राजा नंबर वन। कौन सा रेफरल कोड यूज करना है दोस्तों? राजा नंबर वन। जैसे ही आप ये रेफरल कोड यूज करेंगे आपको कोर्स में छूट दी जाएगी। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पर आपको PDF मिल जाएंगी, इसके अलावा नोट्स मिल जाएंगे, क्विज मिल जाएंगे और आप वहां पर टेस्ट भी दे सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों को, जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।